प्रशाशन के प्रशाशन के थाने का घराव उत्तर परदेश के जनपद में भारते किसान यूनियन अरज नेतिक के पदा दिकारियों ने खटा होकर थाने का घराव किया और अपना विरोध दर्ज कराया। प्रशाशन के प्रदर्शन के प्रदर्शन के प्रदर्शन करते होएं। समान निदी का पर 40% भी बुक्तान किसानों को नहीं मिला है जिसकी वज़े से किसानों का विभाग्य दफ्तरों के चक्र में काटने पड़ रहे हैं किसानों ने मांग करते हुए कहा कि जल से जल इन सभी समस्चाओं को समाधान मुख्यमंत्री योगी अधित्यनात के द्वार किया जाया नहीं था अंदोलन किया जाएगा मुरादाबास से परवे संसारी की रिपोर्ट रिशिपाल सिंग भारते किसान यूनियन बरिशनेता यह हमारा पूरा परदेश व्यापी अंदोलन राष्ट्य आभान पर हुआ है और इसमें विसेश मुख्य मामला है गन्ना भ अंदर अन्य था ब्याज तो आज हम यहां बिल्कुत जो भी चीनी मील है उस चीनी मील के छेतर में नजदीक जो भी थाना आता है अगवानपुर चीनी मील का सिविल लाइन थाना है तो इसलिए आज सिविल लाइन थाने की धरती पर हमने आज यहां ग्यापंदिया राष् ली जाए बहुत ज़्यदा बढ़ा रखी है ऐसे ही तमाम मेंगाई चरम सीमा पर हैं जब हिंदुस्तान डिजिटल है तो गन्य का भुक्तान डिजिटल क्यों नहीं हो सकता हम देश के प्रदान मंत्री को पता देना चाहते हैं कि चुनाबी घोस्तना पत्र में एक लाग करज करे सबको का मफजह मिलना चाहिए लाग को हमने प्रसाधन प्रसाधन को जिम्मे बन जाती है गन्ना भुक्तान कराने की यह एक-एक महीने तो प्रवाff को उजांगर हो यह जिसमें किसान से मांगा जा रहा है फर्द कि खसरा आधार काड कहां से लाए किसान वो उन्हों नहीं ली जाएगी अरे विभाग अपने आराम से कंपूट से मगवावे आज पुरा इंटरनेट जुड़ा हुआ है हमने पिछले बार से जो कागज इखटा करके विभाग को दिये हैं वो करोर रूपे के गना विभाग ने वे काम करना है जे जवान जे किसान धन्यबाद आप सब को लिए यह हम 12 बज़े आगे और यो चमें हुर्या जाने का वो देख लो आप दो बज़े हैं थाने भी बैठे हैं लगता हाँ थाने गंदरी जे जवान जे किसान दो गंटे होगे पूरे दो गंटे गंटा मूल भुकतान को लेकर क्रिश्कों दोरा ग्यापन दिया गया है इनका राश्टिया वान था जनपद में हमारे अभी तक हम लोगों ने जितना गंटा प्रचेज हुआ था उसका 75% का भुकतान हम ने करा दिया है और हम लोगों प्रयास है कि सितंबर महिने तक 100% हम गंना मूल का भुकतान करा देंगे और स्तिती हमारी अच्छी है फिर भी किसानों की मांग जन्मीन है गंटा मूल भुकतान करा मांग की व ब्याज की मांग शाषन अस्तर पर ही इनकी नेस्तारित हो सकती है हम ब्याज के समझमे साषन को भी पतराचार करें गे साषन से अदियानमत मिल्ती है तो ब्याज की भी इनकी भुगतान किया जा सकता है